आपके सामने दो तस्वीरें हैं। पहली तस्वीर 4 दिसंबर 2023, प्रधानमंत्री narendra modi ने शिंदे, फडणवीस, अजीत पवार के साथ Chhatrapati Shivaji Maharaj की प्रतिमा का अनावरण किया। दूसरी फोटो को देखिए, 26/8/2024, घटिया निर्माण की वजह से प्रतिमा ढह गई। दोस्तों, shivaji maharaj की प्रतिमा के टुकड़े टुकड़े हो गए हैं, आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। दोस्तों, ऐसी ही एक मूर्ति उन्नीस सौ सत्तावन में पंडित नेहरू ने Chhatrapati Shivaji Maharaj की बनाई थी, उसका अनावरण किया था, वो आज तक खड़ी हुई है। लेकिन 2023 में narendra modi ने Chhatrapati Shivaji Maharaj की मूर्ति का अनावरण किया, वो ढह गई। दोस्तों, जरा भ्रष्टाचार के स्तर की आप कल्पना कर लीजिए। मोदी जिस प्रतिमा का अनावरण कर रहे हैं वो एक साल में ही ढह चुकी है, जबकि नेहरू जो कि आम आदमी थे, एक आम मनुष्य थे, मोदी उनके सामने नॉन बायोलॉजिकल हैं, लेकिन फिर भी इंसान के सामने नॉन बायोलॉजिकल प्रधानमंत्री narendra modi फेल हो चुके हैं। पिछले साल 4 दिसंबर को नौसेना दिवस के अवसर पर ये जो प्रतिमा है ये स्थापित की गई थी। पूरे लाव लश्कर के साथ प्रधानमंत्री narendra modi वहां पहुंचे थे। अच्छा खासा फोटोशूट हुआ था, खूब पीआर भी हुआ था, अखबारों में तस्वीरें छपी थी, टीवी चैनल्स पर खबर दिखाई जा रही थी। प्रधानमंत्री narendra modi मुस्कुराते हुए रिमोट से इस मूर्ति से पर्दा भी उठा रहे थे, लेकिन आज ये मूर्ति ढह चुकी है और प्रधानमंत्री narendra modi की तरफ से इस पर एक ट्वीट तक नहीं आया है। अब तक प्रधानमंत्री narendra modi ने कोई सवाल नहीं किया है। दोस्तों, Maharashtra में चुनाव होने वाले हैं, कुछ ही समय में चुनाव है और चुनाव से ठीक पहले करोड़ों की लागत से बनी मूर्ति गिरते ही भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है वो विपक्ष के निशाने पर आ चुकी है। विपक्ष लगातार भारतीय जनता पार्टी पर भ्रष्टाचार के कई आरोप लगा रहा है। देखिए, कांग्रेस ने भी इस पर ट्वीट किया है, बाकायदा इस मूर्ति की तस्वीरों को शेयर किया गया है। प्रधानमंत्री narendra modi जब अनावरण कर रहे थे इस मूर्ति का, वो तस्वीर भी शेयर की गई है और साथ में लिखा है, bjp सरकार में भ्रष्टाचार चरम पर है। narendra modi ने 4 दिसंबर 2023 को Maharashtra के राजकोट में Chhatrapati Shivaji Maharaj की प्रतिमा का अनावरण किया। अब करीब 8 महीने बाद Chhatrapati Shivaji Maharaj की प्रतिमा ढह गई। हालात ये हैं कि भ्रष्टाचार के मामले में महापुरुषों को भी नहीं बख्शा जा रहा है। इसके अलावा कांग्रेस की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने भी ये तस्वीरें शेयर की हैं और साथ में लिखा है, 70 साल का हिसाब, Chhatrapati Shivaji Maharaj की मूर्ति का अनावरण पंडित नेहरू ने 30 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को प्रतापगढ़ किले पर किया था। 67 साल के बाद भी बुलंद बनाम दूसरी मूर्ति का अनावरण narendra modi ने 4 दिसंबर 2023 को सिंधुदुर्ग में किया था। 9 महीने में ही उसे ध्वस्त देखकर कलेजा फटता है। इसके अलावा अखिलेश यादव ने भी इस पर सवाल उठाए हैं। अखिलेश लिखते हैं, भारतीय जनता पार्टी का बनाया हुआ हर निर्माण भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाता है। Maharashtra के सिंधुदुर्ग में लगी Chhatrapati Shivaji Maharaj की जिस प्रतिमा का अनावरण स्वयं प्रधानमंत्री narendra modi ने किया हो, उसका गिर जाना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण घटना है। इसके निर्माण से संबंधित सभी सरकारी और गैर सरकारी लोगों की गहन जांच पड़ताल हो और कठोरतम दंड इनको दिया जाए। ये केवल Maharashtra वासियों के लिए ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए भावनात्मक ठेस पहुंचाने वाली घटना है। Maharashtra की जनता आने वाले चुनाव में भाजपा भ्रष्टाचार के ऐसे कुकृत्यों पर जवाब भारतीय जनता पार्टी को गिराकर ही देगी। इसके अलावा रागिनी नायक लिखती हैं कि जब नाश मनुज पर छाता है, हर काम उल्टा पड़ जाता है। भ्रष्ट भाजपा सरकारों के दिन लदते जा रहे हैं। मोदी जी और उनके गठबंधन ने नौ महीने पहले 4 दिसंबर 2023 को Shivaji Maharaj की इस प्रतिमा का अनावरण किया था, जो आज ध्वस्त पड़ी है। मराठा गौरव का यह अपमान Maharashtra माफ नहीं करेगा। दोस्तों, भ्रष्टाचार का दीमक पूरे देश को इसी तरीके से खा रहा है। ऐसे तमाम घटनाएं सामने आई हैं जिसमें भारतीय जनता पार्टी के भ्रष्टाचार की पोल खुलती हुई नजर आ रही है। अब Maharashtra चुनाव में भ्रष्टाचार के खुलासे का असर देखने को मिल सकता है, ऐसा जनता का कहना है, क्योंकि जनता का मानना है कि ये अपमान सिर्फ Shivaji Maharaj का अपमान नहीं है बल्कि पूरे के पूरे Maharashtra का अपमान है, जो कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। फिलहाल इस मामले में ठेकेदार समेत दो पर FIR दर्ज हो चुकी है, लेकिन विपक्ष इस मामले पर भारतीय जनता पार्टी को चुनाव से पहले घेरने की पूरी कोशिश कर रहा है। ऐसे में आने वाले विधानसभा चुनाव में भाजपा को इसका नुकसान झेलना पड़ सकता है। इस खबर में इतना ही। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।